नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल helpaapki में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बताएंगे कि घर पर कपड़े धोने का हम साबुन कैसे बना सकते हैं, इसके लिए क्या-क्या सामग्री चाहिए। ख़ास तौर से इसके लिए चार सामग्री चाहिए होती है, caustic soda, washing powder, Dalda घी और बेसन। इन चारों चीज़ों को मिलाकर हम बहुत ही अच्छी किस्म का घर पर कपड़े धोने का साबुन बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे आज इस वीडियो में हम पूरी डिटेल के साथ जानेंगे। दोस्तों सबसे पहले हमें एक प्लास्टिक का खाली बर्तन लेना है और इसके अंदर दो लीटर पानी डालना है। ये दो लीटर पानी मैं बोतल से इसलिए दिखा रहा हूँ आपको कि आपको आसानी से समझ में आ जाएगा कि पानी दो लीटर ही लेना है और बर्तन भी प्लास्टिक का होना चाहिए, क्योंकि हम जो कास्टिक सोडा इसमें मिलाने वाले हैं, अगर लोहे का बर्तन लेंगे तो उसमें जंग पकड़ने की संभावनाएं ज़्यादा होती है। अब हम आधा किलो कास्टिक सोडा इस खाली बर्तन में मिलाएंगे। ध्यान ये रहे कि इस कास्टिक सोडे को हाथ से ना मिलाएं क्योंकि ये बहुत गर्म होता है, तो लकड़ी के डंडे से इसको मिलाना है। अब हमें आधा किलो वॉशिंग पाउडर लेना है और इसी कास्टिक सोडे के घोल में मिला देना है। लकड़ी के डंडे से इसको अच्छी तरह मिला के छः घंटे के लिए हमें इसको छोड़ देना है। जब छः घंटे हो जाएंगे तो हम दूसरी प्रक्रिया करेंगे। तो आप वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि स्टेप बाय स्टेप मैं बता रहा हूँ। ये देखिए छः घंटे बाद में ये घोल बनकर तैयार हो गया है। अब फिर से हमें एक बड़ा बर्तन लेके उसमें दो लीटर फिर पानी मिलाना है। ये दो लीटर फिर मैं बोतल से ही आपको दिखा रहा हूँ कि पानी दो ही लीटर लेना है। अब इसमें हमें एक किलो बेसन मिलाना है और इसका अच्छी तरह से घोल बना देना है। ध्यान ये रखें कि इस घोल में गांठें नहीं पड़नी चाहिए। गांठें का मतलब बेसन अच्छी तरह मिल जाना चाहिए, कोई भी गांठें वगैरह इसमें नहीं होनी चाहिए। जब ये घोल अच्छी तरह मिल जाता है, ये देखिए अच्छा घोल बन रहा है, कोई भी गांठें या डली इसमें नहीं है। अब हमें इसके अंदर डेढ़ लीटर डालडा घी मिलाना है। आप डालडा घी के जगह कोई जमने वाला तेल भी मिला सकते हैं या डालडा घी यूज किया हुआ भी मिला सकते हैं। मेरे पास यूज किया हुआ नहीं था इसलिए मैं फ्रेश डालडा घी मिला रहा हूँ। और इस बेसन को और डालडा घी के घोल को भी हमें अच्छी तरह मिलाना है। दोस्तों ये घर का साबुन है, बहुत ही शुद्ध साबुन होगा क्योंकि इसमें न तो कोई चर्बी है न फालतू की चीज़ें हैं। अच्छा खासा घर का बेसन है और अच्छा खासा डालडा घी है। जब ये दोनों घोल मिलकर अच्छी तरह घुल जाएंगे तो हमें ये कास्टिक सोडा और वॉशिंग पाउडर वाला घोल लेना है और धीरे-धीरे इसमें मिलाना है।
अभी मैं इसमें मिला के आपको बताऊंगा। ध्यान इसमें ये रखना चाहिए कि जो कास्टिक सोडा और वॉशिंग पाउडर का जो घोल है इसको धीरे धीरे डालना है और लकड़ी के डंडे की सहायता से जल्दी जल्दी हमें मिलाना होगा, क्योंकि ये आपस का जो घोल का मिश्रण है बहुत ही जल्दी जमने लगता है और अगर हम जल्दी जल्दी नहीं हिलाएंगे तो इसमें गांठें पड़ने की संभावनाएं ज़्यादा हो जाएगी। अब ये घोल मैं इसमें मिला रहा हूँ और एक व्यक्ति दूसरे की सहायता से जल्दी जल्दी इसको मिलाना है। ये देखिए बहुत ही जल्दी ये जब घोल डालेंगे उसी टाइम ये साबुन जमना शुरू हो जाएगा और पाँच मिनट के अंतराल में बहुत ही ठोस साबुन हो जाएगा। इसको हमें जल्दी जल्दी मिलाना है। ये देखिए ये साबुन जमने लग गया है, काफ़ी अच्छा कलर आया है इस साबुन का, बहुत ही अच्छा है। जितना अच्छा मिलाएंगे उतना ही अच्छा साबुन बनेगा और साबुन कहीं से चिपक नहीं रहा है, काफ़ी कलरफुल साबुन है। तो ये पाँच मिनट तक हम इसको मिलाते रहें। जब अच्छी तरह ये मिल जाता है तो हमें इसको किसी भी सांचे में या किसी प्लास्टिक के बर्तन में, किसी में भी, जब हम अगर साबुन की बट्टी बनाना चाहते हैं तो उस टाइप का सांचा बना सकते हैं, अगर टब में यूज़ करना चाहते हैं तो टब में। मैं यहाँ टब में डाल के आपको दिखाऊंगा। इस टब में इस साबुन को डालें और ऊपर से अच्छी तरह से जमा दें। ये टब में साबुन को जमने के लिए हम छोड़ेंगे। ये देखिए एक टब पूरा भर गया है, दूसरा टब भी अगर हमारे पास इसमें साबुन बच गया है तो दूसरे टब में डाल लें, अगर सांचा है तो सांचे में डाल सकते हैं हम। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको यही बताना चाह रहे हैं कि बहुत ही कम खर्चे में ये दो टब हमारे को साबुन बनकर तैयार हो गया है और इसको 12 से 15 घंटे के लिए जमने के लिए हमें छोड़ देना है। अभी 12 से 15 घंटे बाद में ये साबुन बहुत कठोर हो जाएगा, कपड़े धोने लायक योग्य हो जाएगा। ये जो ऊपर से खुरदरापन है इसको हम किसी कपड़े से या किसी चाकू की सहायता से उतार के इसको चिकनाई या शाइनिंग हम दे सकते हैं। ये घर में यूज करना है इसलिए कपड़े से रगड़ेंगे तो ही इसमें शाइनिंग आनी शुरू हो जाएगी। ये देखिए ये पंद्रह घंटे बाद में साबुन बिल्कुल कठोर हो गया, जम के तैयार हो गया है। अब हम इससे कपड़े धो सकते हैं। तो अभी आपको कपड़े धो के हम दिखाएंगे कि कितना ये कारगर है और कितना इसमें से मेल निकल रहा है। तो एक इसमें कपड़े को गीला करके इसके टब के ऊपर ही घुमाना है ताकि साबुन अच्छी तरह से लग भी जाएगा और साबुन की जो ऊपर की खुरदरापन है वो भी मिट जाएगी और साबुन बहुत चिकना हो जाएगा ऊपर से। टब में साबुन रखने का यही फ़ायदा है। ये देखिए कितना अच्छा इसमें झाग आया और कितना मेल निकला है। तो वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद।